हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा छोटी बुनाई का डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन देखने में जितना सुंदर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है। इस डिज़ाइन को आप जेंट्स, लेडीज़ और बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको तीन के मल्टीपल फंदे लेकर दो फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। तीन के मल्टीपल देखिए, तीन फंदे गिन लीजिए, फिर से तीन, फिर से तीन, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके दो फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है, दो सिलाइयों का डिज़ाइन है और चार सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। बॉर्डर के बाद अगर किसी भी प्रोजेक्ट के फंदे बढ़ाने हों तो आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, सीधी साइड से डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लिए हैं बत्तीस फंदे, तीन के मल्टीपल करके और दो फंदे एक्स्ट्रा। बॉर्डर के बाद जो डिज़ाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ, तो ध्यान दीजिएगा कि इसकी पहली सिलाई कैसे बनेगी। तो ये देखिए, पहली सिलाई है और सीधी साइड है। पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। धागा अपनी तरफ रहे और यहाँ से हमारा ये डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो ये देखिए, इस फंदे को इस तरह से सिलाई पर लेंगे और इसके ऊपर इस तरह से धागा लपेट देंगे। अब इस फंदे को बनाना नहीं है, ऐसे ही स्लिप कर देना है। अब एक और ये दो, इन दो फंदे को एक साथ लेंगे और दो फंदे का एक फंदा उल्टा बुन देंगे। स्टिच को छोड़कर ये जो हमने तीन फंदे का डिजाइन बनाया, इसी को बार-बार रिपीट करना है। तो ये देखिए, इस फंदे को ऐसे सिलाई पर लेंगे, सिलाई पर धागा ऐसे चढ़ा देंगे और इसको बुनना नहीं है, ऐसे ही स्लिप कर देंगे। फिर दो फंदे का एक फंदा ऐसे उल्टा बुन देंगे। फिर से इसी डिजाइन को रिपीट करेंगे। इस फंदे को सिलाई पर लेंगे, सिलाई के ऊपर ऐसे धागा लपेट देंगे और फंदे को उतार देंगे। फिर दो फंदे का एक फंदा कर देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे। देखिए, इस फंदे को ऐसे लेंगे, सिलाई के ऊपर धागे को लपेट देंगे, फंदे को बनाएंगे नहीं, ऐसे ही स्लिप कर देंगे। फिर दो फंदे का एक फंदा उल्टा बुन देंगे। फिर से एक फंदे को लेंगे और इस तरह से सिलाई पर धागे को लपेट देंगे और फंदे को उतार देंगे। फिर दो फंदे का एक फंदा उल्टा बुन देंगे। फिर इस फंदे को लेंगे, सिलाई के ऊपर धागे को लपेट देंगे, और अगले वाले दो फंदे को एक साथ लेकर दो का एक फंदा उल्टा बुन देंगे। आपके जितने भी फंदे हों पूरी सिलाई को ऐसे ही कंप्लीट करना है। तो फिर से देख लीजिए, एक फंदे को ऐसे सिलाई पर लेंगे, सिलाई के ऊपर धागा लपेट देंगे, फंदे को बनाएंगे नहीं, ऐसे ही स्लिप कर देंगे। फिर दो फंदे लेंगे और दो का एक कर देंगे। फिर एक फंदे को ऐसे लेंगे, सिलाई के ऊपर धागा लपेट देंगे और फंदे को उतार देंगे। फिर दो फंदे का एक फंदा उल्टा बुन देंगे। फिर इस फंदे को लेंगे, सिलाई के ऊपर धागा लपेट देंगे और इस तरह से फंदे को स्लिप कर देंगे। फिर दो फंदे का एक फंदा कर देंगे। लास्ट में देखिए स्टिच बच गया है, इसको उल्टा ही बुन देंगे। पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। दूसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा स्टिच है, उतारिए या बनाइए। अब देखिए यहाँ से ये जो हमने दो का एक किया, इसे उल्टा बनाएंगे। अब ये देखिए एक ये धागा इस तरह से हमने जो सिलाई के ऊपर लपेट दिया था ये वाला है। पहले इसको उल्टा बनाएंगे, फिर ये जो स्लिप किया हुआ फंदा है इसको भी उल्टा बुन देंगे। स्टिच को छोड़कर ये जो हमने तीन फंदे बनाए यही डिजाइन बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए एक फंदा ये जो दो का एक किया हुआ है इसे उल्टा बनाएंगे। ये सिलाई के ऊपर जो धागा लपेट दिया था इसे भी उल्टा बुन देंगे। ये स्लिप किया हुआ है इसे भी उल्टा बुन देंगे। यही डिजाइन बार बार रिपीट करना है। तो देखिए एक फंदा उल्टा बनाया, ये धागा जो लपेट कर बनाया था इसको उल्टा बुन देंगे, फिर स्लिप के हुए को उल्टा बुन देंगे। पूरी सिलाई को ऐसे ही कंप्लीट कर देना है। आप पूरी सिलाई को ध्यान से देख लीजिए। ये देखिए एक, ये स्लिप किया हुआ दो और ये तीन, ये तीन फंदे का फिर से रिपीट करेंगे। एक और ये देखिए ये हमारा लपेटा हुआ धागा दो और ये तीन। इस तरह से करते हुए इस उल्टी साइड की सिलाई को मैं कंप्लीट कर देती हूँ। दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई हमें बनानी पहली सिलाई के जैसे ही है, सिर्फ ये जो हमने सिलाई के ऊपर एक फंदे पर धागा लपेटा था इसकी जगह चेंज हो जाएगी। तो ये देखिए पहली सिलाई पर हमने स्टिच को उल्टा बुन लिया था और फिर इस फंदे को ऐसे लेकर इसके ऊपर धागा लपेट दिया था। लेकिन तीसरी सिलाई पर स्टिच को बुनने के बाद पहले हम दो फंदे का एक फंदा उल्टा बनाएंगे। आपको यहीं पर ध्यान रखना है, आगे आपका डिजाइन ऐसे ही एडजस्ट होता चला जाएगा। तो तीसरी सिलाई पर स्टिच के बाद पहले दो का एक करेंगे, फिर इस फंदे को लेंगे, सिलाई के ऊपर धागा लपेट देंगे और फंदे को स्लिप कर देंगे। फिर दो फंदे एक साथ लेंगे और दो का एक कर देंगे। फिर इस फंदे को लेंगे, सिलाई के ऊपर धागा लपेट देंगे और फंदे को स्लिप कर देंगे। फिर से दो फंदे का एक बना देंगे, इस फंदे को लेंगे, सिलाई के ऊपर धागा लपेट के और फंदे को स्लिप कर देंगे। फिर दो का एक कर देंगे, फिर इस फंदे को लेंगे, सिलाई के ऊपर धागा लपेट कर इसे स्लिप कर देंगे। पूरी सिलाई को इसी तरह से हमने कंप्लीट कर देना है। और ये देखिए लास्ट में जब हमने इसकी फर्स्ट लाई बनाई तो लास्ट में दो का एक करने के बाद स्टिच को हमने उल्टा बुन दिया था, लेकिन तीसरी सिलाई पर देखिए स्टिच से पहले वाला जो ये फंदा है इस पर हम ऐसे धागा लपेटेंगे और फंदे को स्लिप कर देंगे और स्टिच को उल्टा बुन देंगे। तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं, चौथी सिलाई है और उल्टी साइड है। चौथी सिलाई इसकी ठीक दूसरी सिलाई के जैसे बनेगी। तो देखिए पहला फंदा स्टिच है, उतारिए या बनाइए। अब ये जो हमने सिलाई पर धागा लपेट दिया था, अब इसको उल्टा बनाएंगे, फिर इस स्लिप किए हुए को बनाएंगे। इन दोनों को हमें अलग-अलग बुनना है, तभी हमारा डिजाइन सेट हो पाएगा। फिर ये देखिए दो का एक किया था, इसे उल्टा बनाएंगे। ये सिलाई पर हमने धागा लपेटा था, इसे उल्टा बनाएंगे और ये जो स्लिप किया हुआ इसे भी उल्टा बुन देंगे। यही तीन तीन फंदे का डिजाइन इसमें बार बार रिपीट करना है। तो देखिए इसे हमने बनाया, ये सिलाई पर लपेटा हुआ है, इसको भी उल्टा बुन देंगे, फिर इस फंदे को बुन देंगे। फिर से तीन फंदे का डिजाइन है। देखिए एक, ये सिलाई पर लपेटा हुआ, दो और ये स्लिप किया हुआ तीन। फिर से देख लीजिए ये दो का एक किया था, इसे उल्टा बनाएंगे, सिलाई पर लपेटा हुआ जो धागा है इसे उल्टा बुन देंगे और ये स्लिप किया हुआ। तो यही डिजाइन है, इसी को बार बार रिपीट करना है और सिलाई को कंप्लीट कर देना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। यही चार चार सिलाइयाँ इसमें बार बार रिपीट करते जाना है। तो इस तरह से आपका ये बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बनता चला जाएगा। तो चलिए इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग आपको बता देती हूँ, ताकि आगे इस डिज़ाइन को रिपीट करने में आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। तो नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग है और इसकी पहली सिलाई है। तो ये देखिए पहला फंदा इसका स्टिच है, उतारिए या बनाइए ये आपकी अपनी मर्जी है। यहाँ से अब डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो देखिए इस फंदे को लेंगे, सिलाई के ऊपर धागा ऐसे लपेट देंगे और फंदे को स्लिप कर देंगे। फिर एक और ये दो फंदे को एक साथ लेंगे और एक फंदा उल्टा बुन देंगे। फिर से यही तीन फंदे का डिजाइन रिपीट करना है। इस फंदे को लेंगे, सिलाई के ऊपर धागा लपेट देंगे, दो फंदे को एक साथ लेकर दो का एक कर देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करना है। सिलाई पर एक फंदे को ऐसे लेंगे और धागा लपेट कर इसको ऐसे ही उतार देंगे।
फिर दो फंदे का एक फंदा बना देंगे। फिर इस फंदे को लेंगे, सिलाई पर धागे को लपेट देंगे और फंदे को स्लिप कर देंगे। फिर दो का एक कर देंगे। आपके जितने भी फंदे हों इस सिलाई को ऐसे ही रिपीट करते जाइए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से यहाँ लास्ट में दो फंदे का एक आ गया है और स्टिच को हमने उल्टा बुन लिया है। उल्टी साइड से फिर वही करना है, सारे फंदे हमने उल्टे बुनने हैं और ये जो सिलाई पर धागा लपेट कर बनाया और एक स्लिप किया, इन दोनों को अलग-अलग बुनना है। तो आपका इस तरह से ये बहुत ही सुंदर सा डिजाइन बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। और फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को अगर आप इस तरह से थ्री प्लाई वाली ऊन में बनाना चाहती हैं तो नौ नंबर की सिलाई यूज कीजिए। और अगर आपकी ऊन नॉर्मल, वर्धमान, ओसवाल, रैबिट, गंगा या किसी भी कंपनी की हो तो आप उसमें दस नंबर की सिलाई यूज कीजिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you.